दोस्तों, क्या आप अपने मोबाइल फ़ोन में अपने WhatsApp को लॉगिन करना चाहते हैं, यानी कि अपने WhatsApp की पुरानी आईडी लॉगिन करना चाहते हैं, तो कैसे आप लॉगिन करेंगे? अगर आप इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अपना WhatsApp ओपन करेंगे। जैसे आप यहाँ से WhatsApp ओपन करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा ये WhatsApp है और इसमें हमारा इतना सारा ये चैट है और हम चाहते हैं कि हमारा पुराना अकाउंट लॉगिन हो जाए। हमने एक नए नंबर से अकाउंट बनाया था, वहाँ पर हमारा पुराना चैट वापस नहीं आया है। तो पुराना चैट वापस आपको कैसे मिलेगा, सबसे पहले आपको दिखाते हैं। यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको चैट पर मिल जाएगा एक चैट सेटिंग, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मिलेगा एक सेटिंग चैट बैकअप, इस पर क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पर अपने इस चैट का बैकअप यहाँ से ले लेते हैं एक बार। तो जैसे हम यहाँ पर इस चैट का बैकअप ले लेंगे, बैकअप लेने के बाद ये हो जाता है कि आपका जो WhatsApp है अगर डिलीट भी हो जाता है तो आपका सारा चैट पुराना वाला आपके फ़ोन में आ जाएगा। तो हमारा यहाँ से बैकअप होना स्टार्ट हो चुका है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि हमारा जो WhatsApp का जो बैकअप है वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। तो थोड़ा सा हम वेट करेंगे, अभी हमारा ये बैकअप हो जाएगा। और जब आपका बैकअप हो जाता है तो फिर अपने WhatsApp की पुरानी आईडी को आसानी से ओपन कर पाएंगे। अभी आपको दिखाते हैं कि इसमें जो हमारा अकाउंट है उसमें कौन सा मोबाइल नंबर है, तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये अभी इसमें मोबाइल नंबर है और मैंने एक अपने नए नंबर से बनाया है, उसमें हमारा सारा का सारा चैट वापस नहीं आया है। तो अभी आपको देखने को मिलेगा हमारे WhatsApp का चैट बैकअप हो गया। बैकअप होने के बाद बैक आएंगे। अब यहाँ से अपने WhatsApp को हम क्लियर डाटा कर देंगे, यानी कि WhatsApp को हम एक तरीके से अनइंस्टॉल कर देंगे। यहाँ पर मिलेगा क्लियर डेटा और क्लियर ऑल डेटा कर देंगे। अब यहाँ पर आप देखने को मिलेगा कि हमारा जो WhatsApp है पूरी तरीके से क्लियर हो चुका है। अब यहाँ पर आपको पुराना आईडी लॉगिन करके दिखाएंगे। सबसे पहले आप यहाँ से राइट करेंगे, राइट करने के बाद एग्री एंड कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, जिस मोबाइल नंबर से आप अपना अकाउंट बनाए हुए थे पहले। तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए। तो हम यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं अपना पुराना वाला। जैसे हम ओके करेंगे हमारे सामने आ जाएगा वेरीफाई करने का ऑप्शन। तो हम यहाँ पर वेरीफाई विथ एसएमएस पर क्लिक करेंगे। जैसे इसमें क्लिक, क्लिक, क्लिक करेंगे थोड़ा सा हमें वेट करना होगा। हमारे पास WhatsApp की तरफ से एक मैसेज आएगा, वो हमें यहाँ पर फिलअप करना होगा। तो हम यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। मैंने अपना वेरीफाई कर लिया है। यहाँ पर अपना टू स्टेप वेरिफिकेशन डाल देते हैं जो मैंने सेट किया है। तो हम यहाँ से अपना टू स्टेप और उसके बाद वेरिफिकेशन पिन डालेंगे। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आपका WhatsApp आ चुका है। अब मिलेगा कंटिन्यू, आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है और उसके बाद अलाउ करना है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा लुकिंग फॉर बैकअप है। तो जैसा कि आपको देखने को मिलेगा ये लुकिंग फॉर बैकअप है। अब यहाँ पर आपका बैकअप आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने इस ईमेल आईडी के अंदर अपने इस नंबर का बैकअप लिया था, तो हमारा यहाँ पर सेव है। अब नीचे मिल जाएगा स्किप और रिस्टोर, आपको रिस्टोर पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सारे के सारे मैसेज रिस्टोर होना स्टार्ट हो जाएंगे। बस आपको थोड़ा सा मात्र इंतजार करना है। जैसे आप थोड़ा सा इंतजार करेंगे आपका जो बैकअप है वो आपके इसी WhatsApp में आपका सारा का सारा मिल जाएगा। तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे, सौ परसेंट यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट करेंगे। जैसे नेक्स्ट करेंगे उसके बाद आ जाएगा यहाँ पर आ जाएगा योर मैसेज रिस्टोर, आप इस पर क्लिक कर देंगे, नहीं तो आप इसे ओके कर देंगे। अब आपका यहाँ पर नेम आ जाएगा, उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद अभी आपको देखने को मिलेगा आपका जितना सारा मैसेज था पुराना वाला वो सारा का सारा आ चुका है। तो हम फिर से अपना टू स्टेप डाल लेते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे कि हमारा सारा का सारा जो पुराना वाला चैट था वो यहाँ पर आ चुका है। अब आप देख सकते हैं ये हमारा वो अकाउंट नहीं है जो मैंने अभी आपको सबसे पहले दिखाया था, ये हमारे उस नंबर का अकाउंट है जो हमारा डिलीट हो गया था, हमारा सारा चैट वापस लाना था हमें। तो ये हमारा वो अकाउंट है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कोई भी आपको वो अकाउंट नंबर नहीं मिलेगा जो मैंने आपको सबसे पहले दिखाया था। तो इस तरीके से आप अपने WhatsApp की चैट को रिकवर कर सकते हैं या अपने पुराने वाले WhatsApp आईडी को लॉगिन कर सकते हैं। बस आपको एक बात को याद रखना है कि आपके WhatsApp की जो चैट है वो आपका बैकअप होना चाहिए। अगर आपका बैकअप नहीं है तो आप रिकवर नहीं कर पाएंगे। बैकअप लेने के लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना होता है, सेटिंग पर क्लिक करना होता है, चैट पर क्लिक करना होता है, चैट बैकअप पर क्लिक करना होता है। तो ये आपका सेटिंग होता है। तो ये सेटिंग को आप यहाँ पर रिज्यूम कर देंगे और ये सेटिंग आपको यहाँ पर डेली पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप इसे डेली पर सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपका बैकअप ऑटोमेटिक होता रहेगा और फिर आपका गलती से भी अगर WhatsApp डिलीट हो जाएगा तो आपका सारा का सारा चैट वापस मिल जाएगा, यानी कि आपका पुराना आईडी आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।